साथियों, आज ये निर्न लिया गया है कि राज्यों के पास वैक्सिनेशन से जुड़ा जो 25 प्रतिशत काम था, उसकी जिम्मेदारी भी भारत सरकार उठाएगी. ये व्यवस्ता आने वाले दो सप्ता में लागू की जाएगी. इन दो सप्ता में केंद्रव और राज्य सरकारे मिलकर नई गाइडलेंज के अनुसार आवशक तैयारी कर लेगी. संयोग है कि दो सप्ता बाद 21 जून को ही अंतर राश्टिय योग दिवस भी हैं. 21 जून सुमवार से देश के हर राज में 18 वर्षे उपर की उम्र के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुप्त वैक्सिन मुहया कराएगी. वैक्सिन निर्माताओं से कुल वैक्सिन उत्पादन का 75 प्रतिशत हिस्सा भारत सरकार खुद ही खरीद कर राज्य सरकारों को मुप्त देगी. यानि देश की किसी भी लाज्य सरकार को वैक्सिन पर कुछ भी खर्च नहीं करना होगा. अब तक देश के करोडों लोगों को मुप्त वैक्सिन मिली हैं. अब अठारा वर्ष की आउ के लोग भी इसमें जुड़ जाएंगे. सभी देश वाच्चों के लिए भारत सरकार ही मुप्त वैक्सिन उपलब्द करवाएगी. गरीब हो, निम्न मद्यमबर्ग हो, मद्यमबर्ग हो या फिर उच्चवर्ग. भारत सरकार की अभ्यान में मुप्त वैक्सिन ही लगाई जाएगी. हाँ, जो व्यक्ति मुप्त में वैक्सिन नहीं लगवाना चाहते, प्राइवेट अस्पताल में वैक्सिन लगवाना चाहते हैं, उनका भी ध्यान रखा गया है. देश में बन रही वैक्सिन में से 25 प्रतिशत प्राइवेट सेक्टर के अस्पताल सीधे ले पाएं ये व्यवस्ता जारी रहेगी प्राइवेट अस्पताल वैक्सिन की निर्धारित कीमत के उपरांत एक डोज पर अधिक्तम एक सो पचास रुप्य ही सर्विस चार्ज ले सकेंगे इस्ती निगरानी करने का काम राज्य सरकारों के पास ही रहेगा साथियों हमारे सास्त्रों में कहा गया है प्राप्य आपदम न व्यथते कदाचित उद्योगम अनू इच्छती चा प्रमत्त अर्थात विजेता आपदा आने पर उससे परेशान होकर हार नहीं मानते बलकि उद्यम करते हैं परिश्रम करते हैं और परिश्थिती पर जीत हांसिल करते हैं कोरोना से लड़ाई में 130 करोड से अधिक भारतियों ने अभी तक की यात्रा आपसी सहयोग दिन रात मेहनत करके ताई की है आगे भी हमारा रास्ता हमारे स्वरम और सहयोग से ही मजबुत होगा हम वैक्सिन प्राप्त करने की गती भी बढ़ाएंगे और वैक्सिनेशन अभ्यान को भी और गती देंगे हमें याद रखना है कि भारत में वैक्सिनेशन की रप्तार आज भी दुनिया में बहुत तेज हैं